आप सभी लोगों को Pihu's Kitchen में स्वागत है। तो देखिए, हमारे सुबह से पीहू बोल रही थी कि मम्मी आज मेरा कुछ खाने का मन है। तो मैं बोली कि गाजर का हलवा बना है, खा लो। तो बोले नहीं, वो नहीं खाने का है, कुछ अलग बनाओ। तो मेरे दिमाग में एक आइडिया है कि चलो हम बनाते हैं। तो मेरे पास दो गाजर पड़ा था सलाद के लिए, तो हम सलाद नहीं उसका बनाएंगे। तो देखिए, तो हम उसको बनाने के लिए एक हम अपना पेन पहले रख दिए और एक चम्मच देसी घी लिए। तो जो दो गाजर बचा था तो उसको हम कद्दूकस कर कर हम उसमें जब हमारा घी गर्म हो चुका है तो हम उसमें ऐड करते हैं। तो देखिए, हमारे दिमाग में आए, हमारे तरीके से हम आपको क्या बताएं कि रेसिपी का नाम क्या है। ये जो है रेसिपी हमारे, तो देखिए हमारे दिमाग में आया तो हमारे दो गाजर पड़ा था, वो परेशान कर रही थी हमारी पीहू। तो चलो मैं सोची कि चलो दो गाजर है तो उसको हम बनाएं। तो अब हम बना रहे हैं, तो आप देखते रहिए, तो आप देख लेंगी तो आपसे भी बर्दाश्त नहीं होगा। आप ज़रूर बनाइए और घर पर ट्राई कीजिए और खाइए। हमें कमेंट में बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी है। अगर अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग बिल्कुल मत भूलना, कर देना। तो देखिए, हम दो मिनट के लिए उधर कवर हम कर दिए थे, तो इधर दो मिनट के लिए सॉफ्ट हो चुका है। तो हम साइड में इसको हम करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हम आधा लीटर लिए हैं दूध। तो दूध को हम पहले से गर्म कर कर रखे थे। तो देखिए हमारी आप देख रहे हैं मलाई से एकदम भरपूर है। तो हम एक कप दूध अपना हम बचा लेते हैं। तो हम थोड़े थोड़े कर कर जो हम गाजर का मिश्रण है हम मिक्स करेंगे। अगर आपका ठंडा दूध है तो आप गाजर को निकाल लीजिए और आपका दूध गर्म हो जाएगा तब आप इसी में मिक्स कर सकते हैं, नहीं दूध फट जाएगा। तो देखिए जो है हम अपना अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। तो यहाँ पर आप लोग सोच रहे हैं कि गाजर का हलवा बनाए, पर गाजर का हलवा नहीं बना रहे हैं, हम एक नई रेसिपी बना रहे हैं। अगर अच्छी लगेगी तो आप लाइक और शेयर कर देना। तो देखिए हम यहाँ पर ले लिए हैं दस काजू, जो काजू से एकदम शाही फ्लेवर आएगा, एक कप मखाना और एक कप हमारा चावल है। तो चावल को हम दो घंटे पहले हम भिगो दिए थे। तो यहाँ पर हम लेंगे मिक्सी जार। तो हम सबसे पहले अपने मखाना ऐड करेंगे और चावल और काजू। तो और इसमें हम एकदम सबसे क्या है स्मूथ बनाने के लिए और सॉफ्ट बनाने के लिए, खुशबू फ्लेवर बनाने के लिए, टेस्ट बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे कॉर्न फ्लोर पाउडर। यहाँ पर आप कस्टर्ड पाउडर भी ले सकते हैं। तो एक चम्मच से सिर्फ आप ज़्यादा नहीं यहाँ पर डालने का है। तो देखिए यहाँ पर हम दो चम्मच पानी लिए हैं। पानी के साथ हम अपना जो है एकदम स्मूथ पेस्ट हम तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा एकदम स्मूथ पेस्ट जो है एकदम अच्छे तैयार दरदरा हो चुका है। तो आप यहाँ पर एक घबराइए मत, मोटा हो पता क्या है कि हम जब गाजर में डालेंगे तो हमारा पकाना है तो हमारा जो है एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। जो मखाने है तो एक एक आपको दिख रहा है। तो देखिए इधर हम देखते हैं जो गाजर और दूध है अच्छे से पक चुका है।
तो देखिए अच्छे से हम देखते हैं हमारा आधा पका है। तो हम यहाँ पर जो अपना पेस्ट बना कर रखे हैं चावल और मखाना और हमारा काजू का तो हम यहाँ पर उसको भी ऐड करते हैं इसी में। तो देखिए हमारे आपको क्या लग रहा है कि हम क्या चीज़ बना रहे हैं, आपके कन्फ्यूज़न में हमें नहीं पता है कि हम भी क्या बना रहे हैं, पर आप बस देखते रहिए। तो देखिए जो हमारा पेस्ट बना कर रखें उसको हम दो चम्मच पानी डालकर उसको हम धोकर इसी में ऐड कर देते हैं। तो हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए कितने अच्छा है, देखने में लग रहा है, न एक गाजर है का हलवा है न ये। तो हम इसमें डाले हैं चावल, काजू, मखाना और गाजर दूध। तो आप क्या हम इसका नाम रखें रेसिपी का, न खीर भी रख सकते हैं, न गाजर का हलवा भी रख से रख सकते हैं। तो आप बताइए कि इसका नाम हम क्या रखें। तो यहाँ मीठा अनुसार आप यहाँ पर चीनी अपने क्वान्टिटी हिसाब से आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम बस चार चम्मच ऐड कर रहे हैं चीनी। आपको ज़्यादा मीठा खाना है तो आप ज़्यादा भी यहाँ पर ले सकते हैं, अगर हल्का मीठा खाना है तो कम डालिए। तो हमें चाहिए यहाँ पर हल्का मीठा है, ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है। तो देखिए जो यहाँ पर है हम दो मिनट के लिए इधर कवर कर देते हैं। तो देखिए दो मिनट हो चुका है, हमारा जो है रेसिपी कितनी अच्छी नई तरीके से एकदम बनकर तैयार हो चुकी है। तो हम कुछ मखाना इसमें हम खड़ा भी हम डाल दिए थे।
तो देखिए आप लोग देखने से भी पता चला मुँह में पानी आ गया है कि नहीं तो एक बार घर पर बनाइए और हमें कमेंट में बताइए कि हमारी रेसिपी आपकी कैसी लगी है। ज़्यादा आपको सामान की ज़रूरत भी यहाँ पर पड़ी नहीं है। दो गाजर से इतना टेस्टी और इतना हेल्दी आपकी ये जो रेसिपी तैयार हो गई है। तो देखिए यहाँ पर हम निकालते हैं, हमारे पीहू कब से परेशान करें, मम्मी कब बनेगा, मम्मी कब बनेगा, तो उसको हम निकालते हैं खाने के लिए।
तो देखिए यहाँ पर आपके घर मेहमान आए तो आप लोग मेहमान को भी गाजर और थोड़ा सा चावल का रेसिपी बनाकर खिलाइए। कटोरिया भर भर मेहमान खाएँगे, बगैर तारीफ़ किए नहीं जाएँगे। सवाल जवाब आपसे ज़रूर करेंगे कि ये रेसिपी आप कैसी बनाई है, कि क्या चीज़ की है इतनी अच्छी। तो ज़रूर अगर अच्छी हमारी रेसिपी है तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग बिल्कुल मत भूलना, कर देना सब्सक्राइब। तो मैं मिलूँगी आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।